हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज के अपनी इस रीडिंग में कि आपकी जो पार्टनर है वो आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं अभी फ़िलहाल, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही है, सो ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। और जो लोग भी मुझसे पर्सनल टारो का रीडिंग या कुंडली रीडिंग लेना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए। और आप सबसे मैं बता दूँ कि आप जितने भी लोग, अगर आप लोग मुझसे कोई रेमेडी एंड रिचुअल करवाते हैं जो कि गारंटेड होता है, ठीक है, जो कि गारंटेड होता है, उन लोगों का साथ मैं नहीं छोड़ती हूँ। जिन लोगों का जो एक होता है ना, जैसे कि हमारा कनेक्शन बन जाता है, वो हमारी फैमिली का एक हिस्सा हो जाते हैं। जो लोग भी रेमेडी या रिचुअल करवाते हैं उनकी मैं बात कर रही हूँ, हम गारंटेड काम करके देते हैं। हाँ, मैं ये बात आप सबके सामने क्लियर करूँगी कि हाँ, किसी का कम टाइम लगेगा, किसी का ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। ज़्यादा टाइम भी छः महीने आपका टाइम नहीं लगेगा, ठीक, आपका चार महीने पाँच महीने टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। तो जो भी होगा बहुत ही जल्दी होगा और हम अपनी पूरी कोशिश करते हैं, पूरी कोशिश करते हैं। हमारा काम कुछ ऐसा होता है जिसमें आपको गारंटेड रिजल्ट मिलता ही मिलता है, ठीक है। तो आप लोग जो भी लोग भी करवाना चाहते हैं ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। स्क्रीन पे नंबर नहीं दिख रहा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिख रहा होगा, वहाँ पे आप लोग कांटेक्ट कीजिए, वहाँ से डिटेल्स निकालिए। और आप लोग देखो, अगर आपको भूख लगी है और आप देखोगे कि नहीं वो खाना रखा हुआ है और आपके पास आ जाए, आप, आप जब तक अपनी तरफ से ट्राई नहीं करोगे तब तक कैसे होगा, है ना। हमारे सपने बहुत बड़े-बड़े हैं लेकिन हम मेहनत नहीं करेंगे तो कैसे होगा कंप्लीट, है ना। तो बात वही है कि हम वो चीज़ आपको ला के दे रहे हैं, आपके अंदर वो ऊर्जा क्रिएट कर रहे हैं जिससे आपका पार्टनर जो है वो आपकी तरफ आए, थर्ड पार्टी से रिश्ता तोड़ दे, आपसे शादी करे, आपके साथ एक होता है ना जैसे कि बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव होकर के आपके साथ आए, आपको निगेटिव वर्ड्स ना बोले, आपकी रिस्पेक्ट करे, आपको वो खुशियाँ दे जो कि आप डिज़र्व करते हो, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कुछ ऐसी लाइफ तो आप ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, मेरे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कीजिए और सिर्फ मैसेज कीजिए, व्हाट्सअप मैसेज, क्योंकि मैं कॉल अटेंड नहीं कर पाती हूँ। कितने लोगों का कॉल अटेंड करूँगी मैं, आप भी सोच के देखो। आप लोग जिस भी कंट्री के हैं, जिस भी कंट्री के हैं, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। हम हर कंट्री के लोगों के का, लोगों का काम करते हैं और लोगों का काम करके हमने दिया है विद गारंटी, ठीक है। मैं यहाँ पे यही बोलती हूँ ना, मैं गारंटी देती हूँ, मैं गारंटी देती हूँ कि मैं करके दूँगी, ठीक है। तो कुछ ऐसी टेक्निक्स ही हैं हमारी। तो जो लोग मुझसे जुड़ना चाहते हैं ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। और चलिए स्टार्ट करते हैं आज की आपकी रीडिंग, ठीक है। वरना कहोगे कि दीदी बस यही करती हैं, ठीक है। तो फोकस कीजिएगा, आपको क्या करना है, पूरी तरीके से फोकस होकर के और तब रीडिंग को देखना है, फुल फोकस, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग।
गाइड करें। जो भी मेरे व्यूअर्स हैं, इनके पार्टनर क्या सोच रहे हैं इनके बारे में, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स एंसेस्टर्स, गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें angels, universe ancestors. Okay, guide करें एंजल्स, यूनिवर्स एंसेस्टर्स। ओके, आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं आपके बारे में? ठीक है, ठीक है, okay, last card done. Okay, और अब आपके लिए कार्ड निकालते हैं कि आप क्या सोच रहे हो। गाइड करें एंजल्स। ये दो कार्ड निकले हैं, ठीक है, जस्ट अ मिनट, फिर कार्ड्स निकले हैं, दो निकले हैं या एक निकला है। यहाँ पे दो कार्ड, तीन कार्ड निकला है आप लोगों के लिए। चलिए ले लेते हैं, बॉटम ऑफ द डेक देखते हैं। वाओ, लाइव योर <coughs> पैशन, बहुत सुंदर कार्ड, कॉन्फ्लिक्ट्स का कार्ड है। ओके, ठीक है, मेजर चेंज, ये आपकी एनर्जी है। थर्ड पार्टी सिचुएशन, ओके, यहाँ मेरे पास कमिटेड रिलेशनशिप एंड फॉरगिवनेस का कार्ड, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे क्या दिख रहा है कार्ड में, कार्ड में दिख रहा है क्लियरली कि आपके पार्टनर ना, देखिए आप दोनों के बीच में काफ़ी लड़ाई झगड़े हुए हैं और उसी को लेकर के आप सोच रहे हो। काफ़ी ज़्यादा कुछ चीज़ें, बातें बिगड़ी हैं, काफ़ी बातें बिगड़ चुकी हैं और बातें बिगड़ने के बाद ना बातें बनती नहीं है जल्दी, ये बात आप अच्छे तरीके से जानते हो, ठीक है। और इसलिए आप परेशान हो। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपका जो रिश्ता है ना, ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इसमें बदलाव आया है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आ, कार्ड की एनर्जी क्लियर बता रही है कि आप दोनों के रिश्ते में काफ़ी ज़्यादा बदलाव आया है, एकदम से मेजर चेंज आया है, ऐसा चेंज आया है ना जो कि कभी भी कभी भी नहीं आया था। आप अपने लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुएशन से परेशान हो। मुझे लगता है कि थर्ड पार्टी की वजह से ही लड़ाई झगड़े जो भी हुए वो हुए आप दोनों के बीच में। थर्ड पार्टी की वजह से ही बहुत सारी चीज़ें जो है ना हुई हैं आप दोनों के बीच में। लाइफ काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल रही है, लाइफ में काफ़ी ज़्यादा बर्डन, काफ़ी ज़्यादा परेशानी आई है। आप बहुत परेशान हो थर्ड पार्टी सिचुएशन को लेकर के।
आप अपने पर्सन से पहले कमिटमेंट आपको मिली भी थी, लेकिन मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन आई जिसके कारण से ये पर्सन आपकी लाइफ में नहीं आ पाए, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके कार्ड्स क्लियर बता रहे हैं कि आप थर्ड पार्टी सिचुएशन से परेशान हो और आप अपने पार्टनर से एक्सपेक्ट भी कर रहे हो कि जो भी आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े जो भी कॉन्फ्लिक्ट्स हुए हैं वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाए, ठीक है। आपके पार्टनर आपसे माफ़ी मांगे, आपके पार्टनर आपको बोले कि नहीं आप जो है ना मतलब माफ़ी मांगे कि नहीं आ, मैंने जो भी किया वो गलत किया, मैंने जो भी किया है वो बहुत गलत किया है, मैंने मैंने मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, मुझे वैसा नहीं करना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि यस आप जो है ना अपने पर्सन से एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ये पर्सन आपसे माफ़ी मांगे, माफ़ी मांग के ही जो है आपके साथ अपने रिलेशनशिप को स्टार्ट करे, ठीक है। आपको चाहिए अपने पार्टनर से कमिटमेंट, बट आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट शायद नहीं दे रहे हैं क्योंकि यहाँ पे मेजर चेंज आ गया है। आपके पार्टनर का बिहेवियर एकदम से अलग हो गया है, एकदम से चेंज हो चुका है, जिसको लेकर के यहाँ पे आपके पार्टनर काफ़ी कन्फ्यूज़न में हैं, काफ़ी कन्फ्यूज़न महसूस करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसी फीलिंग, ऐसे इमोशंस आते हुए दिखाई दे रहे हैं आपके पार्टनर के कि मतलब आप जो है ना एकदम फ्रस्ट्रेट हो जा रहे हो कि मैं इतना कुछ भी कर रहा हूँ या कर रही हूँ, फिर फिर भी थर्ड पार्टी नहीं जा रही है, मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, है ना। काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है यहाँ पे, काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ मुझे दिखाई दे रहा है। हालांकि आप अपने पार्टनर की गलतियों को माफ़ करने को तैयार हो क्योंकि प्यार करते हो आप। <coughs> ठीक, <coughs> चलिए अब आगे कुछ कार्ड्स देख लेते हैं। थर्ड पार्टी की वजह से ही आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े हुए हैं। कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड आया है क्योंकि थर्ड पार्टी की वजह से ही आप दोनों के बीच में काफ़ी लड़ाई झगड़े, काफ़ी मिसअंडरस्टैंडिंग्स, काफ़ी प्रॉब्लम्स आई हैं, काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ हुए हैं, काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ क्रिएट हुए हैं आप दोनों के बीच में। काफ़ी मतलब एक जो होता है ना जैसे कि थर्ड पार्टी के साथ तुम क्यों हो, क्या हो, क्यों क्यों रह रहे हो उसके साथ। Just a minute, okay. Third party के साथ ही रिश्ते को लेकर के आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े हुए हैं। थर्ड पार्टी में कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, ठीक है। चलिए मेजर चेंज का कार्ड, सेवन ऑफ सॉर्ड्स। आपके पार्टनर ने आपको धोखा दे दिया। सेवन ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है एंड मेजर चेंज का कार्ड है। आपके पार्टनर ने एकदम से आपको धोखा दे दिया, अचानक से आपको धोखा दे दिया, आपको कुछ पता भी नहीं चला और आपके आ, कहते हैं ना कि अपने ही दगाबाज होते हैं, तो आपके पार्टनर ही आपके साथ दगाबाजी कर बैठे। एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि आपसे बातें कर कर के कर कर के यहाँ पे दिख रहा है कि आपके सारे राज जान गए, आपसे बातें करने लगे थे आपके पार्टनर। बट यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर ने तो बीच में ही आपके साथ घपला कर दिया है ना, यानी कि क्या कर दिया, आपको धोखा दे दिया। बहुत ही चालाकी के साथ ये पर्सन थर्ड पार्टी में इंगेज हो गए और यहाँ से निकल गए, ठीक है।
Okay, knight of cups. Third party को छोड़ करके, मैंने पहले भी कहा कि थर्ड पार्टी को छोड़ करके आपके पार्टनर आपके साथ आ जाए, आप यही चाहते हो। आपके पार्टनर आपके साथ जो है फिर से रिलेशनशिप में आ जाए, फिर से जो है इस रिश्ते को सही कर जाए, है ना। ये पर्सन की एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। बहुत ही अच्छी एनर्जी है कि आपके पार्टनर जो है ना क्लियर दिखाई दे रहे, मतलब क्लियर दिख रहा है कि इस रिश्ते में एक जो होता है ना कमिटमेंट, है ना, कमिटमेंट आते हुए मुझे दिखाई दे रही है। फोर ऑफ कप्स की एनर्जी है, कमिटेड रिलेशनशिप। आपको आपके पार्टनर कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं, इस वजह से आप बहुत परेशान हो, बहुत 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 परेशान हो, ठीक है। आप रिग्रेट फील कर रहे हो, आपको अफसोस हो रहा है कि यार ये मेरे साथ ऐसा कैसे कर गया है, वैसा कैसे कर गया। आप अफसोस में बैठे हुए मुझे जी दिखाई दे रहे हो। टावर की एनर्जी है और यहाँ पे फॉरगिवनेस का कार्ड है। एकदम से आप माफ़ कर दोगे अपने पार्टनर को, एकदम क्लियर दिख रहा है कि आप माफ़ कर दोगे। आपके दिल में ऐसा कुछ नहीं है कि आप रखोगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि यस आप माफ़ कर दोगे, आपको माफ़ करने में कुछ नहीं है। लेकिन कुछ लोग जो है आ, आ, कुछ आ, कुछ लोग होते हैं ना कि बार बार आपके रिलेशनशिप में आते हैं और आपका रिलेशनशिप ख़राब करते हैं, तो कहीं ना कहीं आप इस मा, इसको मान के चले हो कि नहीं, आपके साथ जो भी रिलेशनशिप है ना, जो भी है, जो भी है, जैसा भी है, आपके पार्टनर आपके साथ कंटिन्यू करे, ठीक है, आप इनको माफ़ कर दोगे, ठीक। किसी के बहकावे में आ गए थे ये पर्सन और इन्होंने बड़ा डिसीज़न ले लिया कि आपको ब्लॉक कर दिया, तो कोई बात नहीं, ठीक है, आपने भी ब्लॉक किया, उन्होंने भी ब्लॉक किया, तो ये पर्सन की एनर्जी मुझे क्लियर दिखाई दे रही है, ठीक है। सो ये आपकी एनर्जी है। चलिए अब आपके पार्टनर के कार्ड्स देखते हैं कि आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं, ठीक है। सो ये तो आपके पार्टनर के कार्ड्स हैं, सॉरी ये आपके कार्ड्स हैं। <laughs> अब आपके पार्टनर के कार्ड्स देखते हैं। Manifest, second chance, stability, pregnancy, okay, live in the moment, <coughs> answers arriving, and है मेरे पास क्राइंग एंड डिप्रेशन, ठीक है। तो आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं? सबसे पहले तो ये पर्सन मैनिफेस्टेशन करने के बारे में सोच रहे हैं और देखो आपके आपके लिए ये पर्सन मैनिफेस्ट भी करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं क्योंकि ये पर्सन जानते हैं कि आपके बगैर इनका कुछ हो नहीं सकता है। यहाँ पे हालांकि <coughs> पहले भी दिखा है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन रही है और इन्होंने धोखा दे दिया था आपको, मैंने पहले भी बताया। और यहाँ पे सेकंड चांस का भी कार्ड आया है, तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को यहाँ पे अब समझ में आ रहा है और मुझे दिख रहा है कि सेकंड चांस ये पर्सन चाहते हैं आपके साथ अपने रिलेशनशिप को लेकर के, अपने रिश्ते को लेकर के एक दूसरा मौका जो है ये पर्सन तलाश रहे हैं। ये पर्सन चाहते हैं कि आप ही इनको ऑफ़र कर दो सीधा, आप ही इनको जो है सीधा कर ऑफ़र कर दो कि ये रिलेशनशिप मुझे चाहिए और ये रिलेशनशिप की मुझे ज़रूरत है, ठीक है, आ, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, मैं तुम्हारे साथ आ सकती हूँ, ठीक है, तो या आ सकता हूँ। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को ना आप बहुत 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 ज़्यादा एक तरीके से अट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड चांस आपके पार्टनर को चाहिए आप आपके लिए, अपने लिए, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है। सो यहाँ की एनर्जी के अनुसार से मुझे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर सोच रहे हैं कि इस रिलेशनशिप में अब स्टेबिलिटी आ जानी चाहिए, अब ये रिश्ता काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाना चाहिए, कंप्लीट हो जाना चाहिए। ये रिश्ता जो है ना कंप्लीट हो गया तो आ, आ, समझो कि आ, सब हो गया, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में, आपके पार्टनर जो है आपके साथ रिश्ता आगे करने के लिए या अच्छा करने के लिए यहाँ पे एक मतलब आपको जो है ना ये पर्सन अपने अपनी वाइफ या अपना हस्बैंड है ना बनाना चाह रहे हैं और यहाँ पे आपको इस रूप में देखने की चाहत काफ़ी ज़्यादा हो रही है आपके पार्टनर को, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को आपसे बहुत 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 प्यार है, आपसे बहुत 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 ज़्यादा प्यार है। और आ, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को ना एक तरीके से देखा जाए तो काफ़ी एक होता ना जैसे कि अपनी जो सिचुएशन है है ना, उसको सुधारने के लिए या अपने आप को सुधारने के लिए थोड़ा बहुत ये पर्सन करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। मुझे यहाँ की एनर्जी के अनुसार से क्लियरली दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं आपके साथ जो है इस रिश्ते में आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और यहाँ पे ये दिख रहा है कि इनको एंजल्स गाइड कर रहे हैं कि नहीं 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 नहीं, तुम आगे बढ़ो, तुम आगे बढ़ो, तुम आगे बढ़ो, ठीक है ना। तो यहाँ पे मुझे क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना एक तरीके से आपके साथ जो भी रिश्ता है, जो भी एनर्जी है, जो भी है, है ना, तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपके साथ एक इस रिश्ते को आगे बढ़ाने की चाहत रखते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके पार्टनर आपको लेकर के है ना काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में है और काफ़ी ज़्यादा रोते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा रो रहे हैं आपके पार्टनर। और आ, आपके पार्टनर को तकलीफ़ हो रही है, आपके पार्टनर को दर्द हो रहा है, आपके पार्टनर को जो है काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। ये पर्सन रोते हुए दिखाई दे रहे हैं मुझे, काफ़ी ज़्यादा रो रहे हैं। और आ, मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर को काफ़ी एक होता है ना जैसे कि काफ़ी ज़्यादा आपकी याद आना, है ना, तो आपके पार्टनर को वो होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलिए मैनिफेस्ट, मैनिफेस्ट की एनर्जी क्या है बताइए मुझे। मैनिफेस्ट, King of swords. ये पर्सन एक रोमांटिक सा रिलेशनशिप मैनिफेस्ट कर रहे हैं क्योंकि इनके जीवन में सब कुछ तो है, आप भी हो इनकी लाइफ में, आप आ जाओगे, बट यहाँ पे क्या है, इनके अंदर रोमांटिक सी फीलिंग्स नहीं है, यहाँ पे इमोशंस नहीं है अभी फ़िलहाल। और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा रूड किस्म के इंसान है, काफ़ी ज़्यादा रूड हैं ये पर्सन। और रूड होने के कारण से आपकी लाइफ में ये पर्सन का आना आपको लगता है ना जैसे कि बहुत बड़ा पंगा है, ये पर्सन मेरी लाइफ में आ गया या ये आ गई है ना। बहुत ज़्यादा आपको लगता है ना कि ये जो पर्सन है ना काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस वाला पर्सन है। और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपके पार्टनर को ना आपके साथ जो भी रिश्ता है उसको कंटिन्यू करने में है ना, इनको वो नहीं है, जैसे होता है ना कि जैसे कि कंटिन्यू करने में हमें हेडेक होता है या हम नहीं चाहते हैं कि कंटिन्यू हो, है ना, बट ये पर्सन जो है ना आपके साथ कंटिन्यू करना चाह रहे हैं। Second chance, page of coins, बचकानी सी हरकतें करते रहते हैं, इसलिए ये पर्सन को अब बात, बात करने का बहुत मन कर रहा है। और आ, मुझे दिख रहा है कि यस, आ, ये जो पर्सन है आपके आपके साथ अपने रिश्ते को निभाने की एनर्जी में आ चुके हैं, निभाना चाहते हैं। ये पर्सन दिल से चाहते हैं कि आपके साथ जो है ना ये रिश्ता जो है निभाए और आपके साथ जो भी है एक जो होता है ना जैसे कि हमें प्यार आता है, हमें मोहब्बत आती है, हम बात करने लगते हैं अपने पार्टनर से, तो वो बात करने वाली एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है आपके पार्टनर के अंदर। आपके पार्टनर का काफ़ी मन हो रहा है कि आपसे बात करे, है ना, इसलिए जो है ना इनको थोड़ा सा <laughs> बेचैनी हो रही है कि सेकेंड चांस मिल जाए मुझे। स्टेबिलिटी का कार्ड, एट ऑफ वॉन्ड्स, और एट ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड से आ, मुझे आ, यहाँ पे आ, ये दिख रहा है कि एट ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड से मुझे क्लियरली दिख रहा है, प्रेगनेंसी का कार्ड तो है ही, बट एट ऑफ वॉन्ड्स से दिख रहा है कि ये पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं, ठीक है। आ, ये पर्सन आपसे बात करने की चाहत काफ़ी ज़्यादा रखते हैं और बात करके रिलेशनशिप में स्टेबिलिटी चाहते हैं, स्टेबिलिटी लाना चाहते हैं आपके पार्टनर। बात करके इस रिश्ते में ना बहुत डीपली, बहुत डीपली घुसना चाहते हैं ये पर्सन, बहुत डीपली घुस करके और तब ये रिश्ते को अपनाना चाहते हैं। The empress की एनर्जी है। ओके, the empress, यहाँ पे भी मदर की एनर्जी आ रही है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है, मदर की एनर्जी यहाँ पे आती हुई दिखाई दे रही है, मदर यहाँ पे दिखाई दे रही है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। तो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि आपके पार्टनर ने ऑलरेडी सोचा है कुछ, कुछ अच्छा, कुछ अच्छा का मतलब यही है कि आपके साथ बेबी, बेबी <laughs> चाहिए, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कार्ड में।
एस ऑफ कप्स का कार्ड, ओके, यहाँ पे एस ऑफ कप्स का कार्ड क्लियर बता रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना आपके साथ एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि जो भी चीज़ें चल रही हैं ना उसमें ये पर्सन जीना चाहते हैं, ठीक है, और आपके साथ ही जीना चाहते हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को जीना है आपके साथ, ठीक है, और आपके साथ न्यू बिगनिंग तो करनी है आपके पार्टनर को, ठीक है, इसमें कोई शक नहीं है। तो न्यू बिगनिंग करनी है आपके पार्टनर को। थ्री ऑफ कॉइन्स का कार्ड है। आपके पार्टनर को आंसर मिल रहा है, जैसे कि ये पर्सन सोच रहे हैं, जैसे जैसे ये पर्सन सोच रहे हैं वैसे वैसे इनको आंसर मिल रहा है कि यस तुम अपने रिश्ते पे काम करो, ज़्यादा वर्क करोगे तो तुम्हारा रिश्ता जो है ऐसा होगा वैसा होगा। बहुत सारी कुछ चीज़ें जो हैं आपके पार्टनर मैनिफेस्ट करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। बहुत सारी कुछ चीज़ें जो है ये पर्सन करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को ना आपके साथ जो भी है रिश्ता है उसको कंटिन्यू करने में आ, बहुत इंटरेस्ट है और उसके लिए कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ आपके पार्टनर की एनर्जी दिखा रही है कि यस ये पर्सन करने वाले हैं। वाओ, टू ऑफ कप्स। आपके पार्टनर रो रहे हैं, तकलीफ़ में हैं क्योंकि आपकी याद आ रही है, मैंने पहले भी कहा। आपके पार्टनर आपसे प्यार बहुत करते हैं। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, काफ़ी एनर्जेटिक फील करते हैं आपके लिए, काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक और काफ़ी अच्छी सी एनर्जी है यहाँ पे। आपके पार्टनर आपको लेकर के सीरियस होते चले जा रहे हैं, सीरियसनेस बढ़ती चली जा रही है, सीरियस जो है ना ये पर्सन है और सीरियस ये पर्सन होते चले जा रहे हैं लगातार। तो मुझे तो यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि ऐसे आपके पार्टनर को आप, आपकी चाहत ज़्यादा है और चाहत होते हुए तभी ये जो है पर्सन आपकी लाइफ में जो है ना <coughs> आना चाहते हैं, ठीक है। <coughs> सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। आई होप रीडिंग आपके साथ रेजोनेट की होगी। रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में। तब तक के लिए बाय बाय।